सबी को नमस्ते आज के दो चमतकारों को सुनने के पहले दल की द्वारा प्रकटित बोध को देखते हैं भैसे भागना ही आपके हर उदम का उदेश्य है मैं पश्चिम कोईमतूर से मनोर्मणी हूँ मुझे युके से होते हुए कणाडा से भारत की यात्रा करनी थी जैसे की उम्मीद थी यात्रा के लिए कई प्रतिबंद थे स्थिती इससे और बत्तर हो गई कि मैं बुखार से पीडित हो गई यात्रा से ठीक दो दिन पहले मुझे सांस लेने में तकलीफ और अपच की समस्या हो गई मैं असहाई स्थिती में थी शक्तिशाली आले दर्शन प्रार्थना के बाद मेरे स्वास्थ में सुधार हुआ और मेरा कोविड-19 जांच का परेणाम नेगिटिव आया मेरे सभी कागजाद क्लियर हो गए मेरी सारी घबराहट चमतकारिक धंग से दूर हो गई और सुरक्षित भारत पहुँच गई प्रियकल की मेरी अंदर महादवीपिय यात्रा के हर कदम पर अपनी दिव्य सुरक्षा प्रदान करने के लिए आपका बहुत-बहुत आभार आज का दूसरा चमतकर मैं कोविबतूर उत्तर से रानी पलनी स्वामी हूँ हाल ही में प्रयान के बीच मुझे अचानक एहसास हुआ कि मैं अपनी रसोई में गैस्ट ओफ बंद करना भूल गई हूँ हम तुरंद घर वापस नहीं पहुँच सकते थे मैंने विचलित हुए बिना आले दर्शिन करते हुए कलकी से उनकी सदा होने वाले शक्तिशा लिक्रिपा और करुणा मैं अशिरवाद के लिए प्रार्थना की प्रार्थना के बाद मैंने अपने नौकरों को खिड़की से गैस बंद करने का निर्देश दिया इसी बीच चूले पर रखे बर्दन में आग लग गई मैंने उनसे कहा कि रसोई का दर्वाजा खोलने की कोशिश करो हमारी प्रार्थना होती रही और चमतकारिक रूप से उनसे दर्वाजा खुल गया गैस्टोफ को सुरक्षित रूप से बंद कर दिया गया प्रियकल की हमारे परिवार और हमारे घर को बचाने के लिए आपका बहुत बहुत आभार